हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 9 सितंबर 2021 और आज के The Hindu Newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसकी Pdf को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट ने एमएसपी यानी मिनिमम सपोर्ट प्राइस को इंक्रीज़ कर दिया है रबी क्रॉप्स के लिए। देखिए, रबी, खरीफ और जायद, इस तरह की क्रॉप के सीजन्स आपने पढ़े होंगे। रबी क्रॉप्स के लिए क्यों अनाउंसमेंट किया गया? क्योंकि एमएसपी जो है किसी भी फसल की बिजाई से जस्ट पहले यानी शोविंग से पहले ही अनाउंस किया जाता है। एमएसपी बेसिकली क्या होता है और कितना इंक्रीज़ किया गया, कितना इंक्रीज़ किया गया वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं एग्जाम पर्सपेक्टिव से, लेकिन एमएसपी बेसिकली होता क्या है इसके बारे में पढ़ना बहुत ज़रूरी है। देखिए, यहाँ पर मेंशन किया गया मिनिमम सपोर्ट प्राइस बेसिकली क्या है, मार्केट के अंदर इंटरवेंशन है गवर्नमेंट के द्वारा कि एकदम से प्राइस ना गिर जाए जिसका नुकसान किसानों को हो या प्रोड्यूसर को हो या जो परचेज करने वाले हो उन सबको हो। तो इसको इंश्योर करने के लिए एक मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो अनाउंस किया जाता है फसल बिजाई के पहले, और ये अनाउंस किया जाता है commission for agriculture cost and prices की रिकमेंडेशन के बेसिस पर। इसका डिसीजन लेती है cabinet committee on economic affair और जिसको चेयर करते हैं प्राइम मिनिस्टर साहब, राइट। तो ये एक मेन इसका पर्पस होता है। इसके अलावा बहुत सारे फैक्टर है अलग-अलग एमएसपी को डिसाइड करने को लेकर। यहाँ पर आप देखेंगे ये वेरियस फैक्टर्स आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन बात करते हैं कि एमएसपी के अंदर बेसिकली कितनी क्रॉप्स टोटल आती है, तो यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है। एमएसपी के अंदर टोटल 23 आती है, इसको 22 प्लस 1 बोलते हैं। जैसे 22 तो मैंडेटेड क्रॉप्स होती है और एक जो इंक्लूड होती है शुगर केन। शुगर केन के लिए जनरली यूज़ किया जाता है फेयर एंड रेम्यूनरेटिव प्राइसेस, ये ध्यान रखिए, उचित एवं लाभकारी मूल्य, राइट। तो इसमें आ, सबसे ज़्यादा आती है खरीफ की 14 क्रॉप्स है, इसके बाद 6 जो आती है रबी क्रॉप्स, इसके अलावा आ, 2 है कमर्शियल क्रॉप, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, इस तरह की चीज़ें जो डिवीजन किया गया, ये टोटल क्रॉप्स दी गई है। सीरियल्स अनाज की, दाल की, तिलहन की, raw cotton, raw jute, copra, dehusked coconut, sugar cane, sugar cane के लिए यूज़ होगा, फेयर एंड रेम्यूनरेटिव प्राइसेस और वर्जीनिया फ्लू क्योर्ड टोबैको करके एक दिया गया। तो ये आप ध्यान रखेंगे इनके बारे में। और कई बार हो सकता है एमएसपी को लेकर सवाल आपसे पूछा जाए, even fair and remunerative prices को लेकर शुगर केन या गन्ने को लेकर भी सवाल हो सकता है। Cabinet committee on economic affair decision लेती है कि एमएसपी कितना इंक्रीज किया जाएगा on the base based on किसकी रिकमेंडेशन पर, commission on cost and prices के बेसिस के की रिकमेंडेशन के बेस्ड पर ये डिसीजन जो है वो लिया जाता है गवर्नमेंट के द्वारा, राइट।
तो क्योंकि इस टाइम पूरे देश में एग्रीकल्चर एक ऐसा टॉपिक है जो कि बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड है। 2020 में UPSC प्री में भी सवाल पूछे गए थे, इस बार भी सवाल पूछे जाने की पॉसिबिलिटी है। इसमें कई तरह के क्वेश्चन हो सकते हैं, जैसे यहाँ पर एमएसपी हो सकता है एमएसपी के अंदर सारी खरीफ और रबी की फसल इंक्लूड ना हो, तो आपसे सवाल पूछा जा सकता है कि कौन-कौन सी क्रॉप्स होती है खरीफ सीजन में, रबी सीजन के अंदर। इसके अलावा सॉइल से कनेक्ट करके पूछा जा सकता है किस मिट्टी के अंदर कौन सी फसल ज़्यादा अच्छे से होती है। जैसे कॉटन के लिए पूछा जा सकता है ब्लैक सॉइल, रेगर सॉइल, इनको लेकर मैच करने को लेकर क्वेश्चन हो सकते हैं, वो आपसे पॉसिबिलिटी होगी। और इस बार भी फिर से पॉसिबिलिटी है कि एग्रीकल्चर से कई सारे सवाल आपसे पूछे जाए, राइट। तो ये आप ध्यान रखेंगे। एग्रीकल्चर पार्ट जो आपकी ज्योग्राफी के अंदर भी है, इकोनॉमी के अंदर भी आपको मिलेगा, ये अच्छे से करना। इसके जस्ट नीचे एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिली, कैबिनेट ने अप्रूव किया है incentives for textile sector. Textile sector के लिए कुछ इंसेंटिव्स को अप्रूवल दिया गया और इसमें लगभग दस हज़ार छः सौ तिरासी यानी ten thousand six hundred eighty three crore का प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम्स को बेनिफिट करेगा। और ये इसका मेन पर्पज़ क्या है, एक तो इन्वेस्टमेंट को बूस्ट करना और इसके थ्रू बड़ी संख्या में लोगों को जॉब जनरेट किए जा सके या टेक्सटाइल सेक्टर की एबिलिटीज़ को और बूस्टअप किया जा सके। देखिए टेक्सटाइल सेक्टर भारत का वो सेक्टर है जो बड़ी संख्या में लोगों को रोज़गार देता है, तो इसलिए यहाँ पर इंसेंटिव, यहाँ पर एक तरीके से सरकार द्वारा खर्च करना डेफिनेटली एक जॉब बूस्टर की तरह ये सेक्टर माना जाएगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट डिसीजन है सेंट्रल गवर्नमेंट का। इसके अलावा यहाँ पर राइट हैंड साइड एक इन्फॉर्मेशन टाइप में है, सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन फाइल करी गई थी क्यों नहीं वैक्सीनेशन को डोर टू डोर जो है वो दिया जाता है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में सुप्रीम कोर्ट ने इसको रिजेक्ट किया। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सरकार को इस समय पर नहीं कहा जा सकता है, क्यों? क्योंकि देखो 60% के आसपास जो है वैक्सीनेशन कवर हो चुका है, एटलीस्ट सिंगल डोज, राइट। इसके अलावा डोर टू डोर में कई सारी प्रॉब्लम आती है, ये पोलियो या दूसरी वैक्सीन की तरह नहीं है, ये थोड़ी डिफरेंट है क्योंकि इसमें मॉनिटरिंग करनी पड़ती है आधा घंटा एक, और इतना ना तो स्टाफ है कि हर घर में जाएगा और उसको एक तरीके से रजिस्टर करेगा, क्योंकि रजिस्ट्रेशन भी होता है, अपडेशन होता है डेटा, तो वो सारी चीज़ें। दूसरा मॉनिटरिंग करना, और थर्ड जो है क्योंकि जो वैक्सीन है उसको एटलीस्ट मिनिमम टेम्परेचर पर मेंटेन करना, ये कहीं ना कहीं एक चैलेंज और एक और हो सकता है क्योंकि वैक्सीनेशन वेस्ट बहुत ज़्यादा हो सकती है। तो ये कुछ वजह जिसकी वजह से डोर टू डोर वैक्सीनेशन जो है वो नहीं पॉसिबल है इस टाइम पे। हालांकि वैक्सीनेशन का कवरेज जो है वो अर्बन एरिया से रूरल एरियाज़ के अंदर भी इंक्रीज हुआ है, और 60% अगर सिंगल डोज रिसीव हुई है तो इसमें बड़ा हिस्सा रूरल एरिया का भी है। तो पहले लोगों के मन में जो हेजिटेंसी डर था वो धीरे धीरे मिनिमम हो रहा है और लोग वैक्सीनेशन की तरफ जो है वो आगे बढ़ रहे हैं और बड़ी संख्या में लोगों ने वैक्सीनेशन जो है वो करवाया। तो उसी को, उसी कॉन्टेक्स्ट में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि इस स्टेट की एक लिमिटेड एडमिनिस्ट्रेशन पावर होती है, ज़रूरी नहीं कि हर व्यक्ति तक डॉक्टर्स पहुंच पाए, इसलिए इंश्योर करना एक पर्टिकुलर जगह पर कि वैक्सीनेशन वहां पर होगा, वो कंटिन्यू रहेगा और कोई नई पॉलिसी को लेकर अभी हम नहीं डायरेक्शन कर सकते सरकार को। ये एक स्टेटमेंट टाइप में है सुप्रीम कोर्ट की। इसके बाद पेज नंबर छः, पेज नंबर छः पे एडिटोरियल पार्ट है। एडिटोरियल पार्ट में वैसे तो सिर्फ एक ही एडिटोरियल सबसे इम्पोर्टेंट है, ग्रीन हाइड्रोजन वाला, लेकिन एक और आर्टिकल हम साथ में थोड़ा सा अटैच करते हुए पढ़ेंगे, back to back at school करके दिया गया है। ये बेसिकली कोविड नाइन्टीन के बाद स्कूल्स के रीओपन होने के बारे में आर्टिकल डिस्कस करता है और क्या कुछ किया जा सकता है उन सब चीज़ों के बारे में। तो यहाँ पर बताया गया कि एक तरीके स्कूल को रीओपनिंग करने को लेकर इलेवेंथ ट्वेल्थ या सीनियर जो बच्चे हैं उनको स्कूल पहले ओपन कर दिए गए थे, लेकिन छोटे बच्चों के स्कूल कई जगह अभी भी ओपन नहीं है, तो उसको ओपन किए जाए नहीं किए जाए इसको लेकर पूरे देश के अंदर सोसाइटी के लेवल पर भी अलग-अलग डिबेट आपको देखने को मिल सकती है। लेकिन स्कूल को ओपन करने से पहले ये इंश्योर की जाए कि उनकी सेफ्टी को लेकर कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जाए। या यहाँ पर आप देखेंगे एक डिफ़िकल्ट डिसीजन है स्टेट गवर्नमेंट के लिए भी कि स्कूल को ओपन करें या न करें। इसको लेकर कई सारे स्टडीज़ और कई सारे सर्वेज भी हुए हैं कि बच्चे जो है वो ज़्यादा वल्नरेबल नहीं है कोविड नाइन्टीन के के लिए। अगर आप बड़े लेवल पर जैसे सीनियर बच्चे जो कि एलिजिबल है वैक्सीनेशन के लिए, या टीचर स्टाफ, या अगर आप प्रॉपर वेंटिलेशन ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करते हैं तो स्कूल्स में कोविड नाइन्टीन केसेस को रिड्यूस किया जा सकता है। तमिलनाडु में स्कूल्स को रीओपन किया गया, कुछ इन्फेक्ट हुए। देखिए hundred percent risk free life कहीं पर भी नहीं, हंड्रेड परसेंट तो ये नहीं हो सकता इंश्योर कर सकते कि एक भी बच्चा इन्फेक्ट नहीं होगा, लेकिन मिनिमाइज़ किया जा सकता है। जैसे केरला अभी भी स्ट्रगल कर रहा है, twenty five thousand cases per day वहाँ पर आ रहे हैं, तो ये एक बड़ा स्टेट है और यहाँ पर बड़ी संख्या में लोग जो है वो इन्फेक्ट हो रहे हैं, तो यहाँ पर ये कुछ कंसर्न भी है। हालांकि उसके बाद भी उन्होंने रेजिडेंशियल हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को ओपन रखा है, फाइनल ईयर कॉलेज क्लासेस को ओपन रखा है और ये इंश्योर किया कि बायो बबल के अंदर है, यानी at least single dose vaccination उन लोगों ने ली हो ताकि स्कूल्स को या जो हायर एजुकेशन इंस्टीट्यूशन उनको कंटिन्यू किया जा सके, राइट। इनके अलावा अगर आप देखेंगे, क्योंकि कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत सारे अभी सर्वे भी आया था, बहुत सारे इंडिकेशन करते हैं कि रूरल और अर्बन एरिया के बीच में एजुकेशन को एक्सेस को लेकर एक ह्यूज गैप देखने को मिला। डिजिटल डिवाइड का भी एक कंसेप्ट आता है कि जिन लोगों के पास डिजिटल गैजेट्स है वो ज़्यादा एक्सेस कर पा रहे हैं, या एक इनइक्वलिटी का जो कंसेप्ट है वो और ज़्यादा वाइडन हुआ है इस कोविड नाइन्टीन की वजह से एजुकेशन के कॉन्टेक्स्ट में। और स्कूल का रीओपन न होना कई तरीके से बच्चों को साइकोलॉजिकल और एक तरीके से फिजिकली जो है वो नुकसान पहुंचा रहा है, क्योंकि कई सारी स्कीम जैसे मिड डे मील स्कीम जो एक इम्पोर्टेंट इनिशिएटिव है, उसके बच्चे जो है वो उसको एक तरीके से कह सकते हैं कि एक्सेस नहीं कर पा रहे और कई सारी प्रॉब्लम जो वो फेस कर रही है। इनके अलावा वेरियस स्टडी, चाहे वो इंडिया में हो, यूरोप के अंदर हो, कि बच्चे पहली बात less vulnerable as compare to adult. इनके अलावा अगर प्रॉपर प्रोटोकॉल को फॉलो किया जाए तो स्कूल्स को रीओपन किया जा सकता है, जैसे डेस्क के डिस्टेंस को इंक्रीज़ किया जा सकता है, छोटी क्लास हो सकती है, तो कई सारे प्रोटोकॉल फॉलो करने पड़ेंगे। वेंटिलेशन को प्रॉपर रखिए और वैक्सीनेशन को जो है जितने टीचर है स्टाफ उनको कंपलसरी की जाए। इसके अलावा डब्ल्यू एच ओ के गाइडलाइंस को फॉलो करते हुए अगर स्कूल्स को रीओपन किया जा सकता है with security and safety, then definitely हमें इसको इंश्योर करना चाहिए और कंटिन्यू स्कूल को रीओपन करना चाहिए। तो ये कुछ चीज़ें हैं। इसके अलावा बहुत सारे आपने देखा होगा सर्वेज के अंदर भी पेरेंट्स के पेरेंट्स ने भी बोला है कि स्कूल को रीओपन करना चाहिए, क्योंकि स्कूल जब तक एक टीचर का और एक स्टूडेंट का डायरेक्ट इंटरेक्शन नहीं होता है, प्रॉपर एजुकेशन, ऑनलाइन एजुकेशन एक एडिशनल हो सकता है, यानी एक सपोर्टिव हो सकता है, बट वो रिप्लेसमेंट नहीं हो सकता जो फिजिकल क्लास है उसका। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो मेंशन करी गई है। बाकी पॉलिटिकल आर्टिकल, इसके अलावा वैक्सीनेशन के बीच में जो डिफरेंस है वो कितना होना चाहिए कितना नहीं, उसके बारे में ये एक आर्टिकल है। सेकंड जो ग्रीन हाइड्रोजन का आर्टिकल है, बहुत अच्छा आर्टिकल मैं कहूँगा कि मोस्ट इंपॉर्टेंट एक आर्टिकल में से एक है, या ग्रीन हाइड्रोजन या क्लीन फ्यूल के बारे में भी आप बोल सकते हैं। ये क्यों इंपॉर्टेंट है? एक नई नया लाई हो सकता है जीरो कार्बन फ्यूचर, यानी आने वाले समय में जीरो कार्बन फ्यू, फ्यूचर हो, यानी सी ओ टू बिल्कुल प्रोड्यूस ना हो, इसको इंश्योर करने के लिए ग्रीन हाइड्रोजन एक अल्टरनेट सोर्स आपको प्रोवाइड करता है और एक अल्टरनेट प्रोवाइड करता है जो प्रॉमिस करता है बहुत सारी क्लीन एनर्जी फ्यूल के साथ और पूरी दुनिया को डीकार्बनाइजेशन के जो गोल्स है उसको हासिल करने को लेकर। ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में पूरा का पूरा एडिटोरियल है। ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में UPSC पूछ भी चुकी है और आने वाले टाइम में भी ये one of the favourite topic रहते हैं, UPSC के सवाल पूछे जा सकते हैं। तो साइंटिस्ट हो, टेक्नोक्रेट्स हो, ये लगातार काम कर रहे हैं कि फॉसिल फ्यूल्स यानी जो हम ट्रेडिशनल फ्यूल यूज़ करते हैं उसका अल्टरनेट क्या होगा, राइट। तो जैसे यहाँ पर बताया गया कि अगर आप देखेंगे जो फॉसिल फ्यूल है लगभग 830 मिलियन टन जो है पर एनम कार्बन डाइऑक्साइड को प्रोड्यूस करती है, ये कुछ स्टडीज शो करती है। और 195 कंट्रीज ये कोशिश कर रही है कि कोई कुछ ना कुछ अल्टरनेट जो है वो हो। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में बोला गया है कि अभी United Nation climate change conference होने वाली है ग्लासगो के अंदर नवंबर 1 से 12 2021 में। इसमें री एग्जामिन किया जाएगा, कोऑर्डिनेशन किया जाएगा कि कैसे ग्रीन हाउस गैसेस को या क्लाइमेट एडेप्टेशन मेजर्स को जो फॉलो किया जाए और इसी चीज़ को लेकर पेरिस एग्रीमेंट में हमने जो टारगेट सेट किए थे उसको कैसे अचीव किया जाए, उन सब चीज़ों को लेकर ये इंपॉर्टेंट समिट है। और रिसेंटली आईपीसीसी की भी अभी रिपोर्ट आई थी, सिक्स्थ असेसमेंट रिपोर्ट, उसके अंदर भी मेंशन किया गया था कि हमें इंश्योर करना पड़ेगा कि हमें इसको जल्द से जल्द हम लोग एक प्रॉपर एग्जीक्यूटिव प्लान बनाएं। इसके अलावा अगर आप देखेंगे पूरी दुनिया में ये कोशिश हो रही है कि अल्टरनेट ढूंढा जाए, यानी फॉसिल फ्यूल का अल्टरनेट ढूंढा जाए जो एक तरीके से इंश्योर करे जो टारगेट को अचीव करने में। तो इसी तरीके से ग्रीन हाइड्रोजन एक इम्पॉर्टेंट इनिशिएटिव हो सकता है जीरो एमिशन और कार्बन डाइऑक्साइड को रिड्यूस करने को लेकर, राइट। लेकिन कुछ क्वेश्चन भी है, कुछ चैलेंजेस भी है ग्रीन हाइड्रोजन को की कॉन्टेक्स्ट में। भले ही एनर्जी रिच सोर्स हो, लेकिन हाइड्रोजन के बहुत सारे, हाइड्रोजन जो है वो एक तरीके से इम्पोर्टेंट एलिमेंट है प्लेनेट पर, और इसके बारे में हम बहुत ज़्यादा या इसकी, इसका कैसे यूज़ कर सकते हैं, इसको लेकर जो टेक्नोलॉजी चाहिए वो चैलेंज है। जैसे इसको लेकर हमें लिक्विफाई करना पड़ेगा हाइड्रोजन को, और इसके लिए एटलीस्ट 253 डिग्री सेल्सियस माइनस टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट है, जो कि लिक्विफाइड नेचुरल गैस 163 डिग्री सेल्सियस से कहीं ज़्यादा है, राइट। इसके अलावा इसको स्टोरिंग करना, इसको एक तरीके से यूजेबल एक तरीके से में चेंज करना, ये कहीं ना कहीं चैलेंज है। इसके अलावा वेरियस टाइप्स की हाइड्रोजन्स होती हैं, जिसमें आप देखेंगे ब्लैक है, ब्राउन है, ब्लू, ग्रीन, इस तरह के हाइड्रोजन। ब्लैक हाइड्रोजन का मतलब है जो फॉसिल फ्यूल्स के के थ्रू जो है वो प्रोड्यूस की जाती है। पिंक हाइड्रोजन का मतलब क्या होता है, जो इलेक्ट्रोलिसिस या न्यूक्लियर पावर सोर्सेज के थ्रू जो है यूज़ की जा सकती है। मेन क्या है, ग्रीन हाइड्रोजन। ग्रीन हाइड्रोजन एक नोवल कंसेप्ट है जिसको कई तरीके से प्रोड्यूस किया जा सकता है। इसमें सोलर से लेकर विंड तक ये एक तरीके से अल्टरनेट प्रोवाइड कर सकते हैं। इसी तरीके से इंश्योर करना कि नेट जीरो एमिशन हो। हालांकि इसमें जो ग्रीन हाइड्रोजन है इसका रोल न के बराबर इस टाइम पे है, 0.1% के आसपास। इसमें कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है, उसको इंक्रीज़ किया जा सकता है। सबसे बड़ा बड़ी प्रॉब्लम क्या है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कॉस्ट। इसको लेकर प्रोड्यूस करने को लेकर जो एनर्जी चाहिए वो बहुत ज़्यादा है। अभी अगर आप देखेंगे इंटरनेशनल रिन्यूएबल एनर्जी एजेंसी के अकॉर्डिंग इसकी कॉस्ट जो है फ़िलहाल 1.5 पर किलोग्राम पर डॉलर के आसपास है। ये बहुत ज़्यादा आपको नज़र आएगी और ये ज़रूरी है इस तरह की टेक्नोलॉजीज़ में कॉस्ट को कम करना। और जैसे ही इन्वेस्टमेंट होगा, जैसे अगर आप देखें सोलर एनर्जी के अंदर हम देखते हैं सोलर एनर्जी की जो कॉस्ट थी वो बहुत ज़्यादा थी पहले भी, लेकिन जैसे जैसे उसमें यूज़ लोगों की नीड की डिमांड बढ़ी, कंपनियां आई और और उसमें सस्ता आपको देखने को मिलेगा सोलर एनर्जी के कॉन्टेक्स्ट में। तो इसी तरीके से अगर इन्वेस्टमेंट होता है तो ये कॉस्ट कम की जा सकती है और एक मेजर अल्टरनेट की तरह ये यूज़ किया जा सकता है। तो अगर हमें नेट जीरो एमिशन करना है, 2040 तक का एक टारगेट सेट कर ले, 50 तक का एक टारगेट सेट कर ले, तो इसमें ग्रीन एनर्जी एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले कर सकती है। भारत के लिए इम्पोर्टेंट है, भारत के लिए इसलिए इम्पोर्टेंट है कि अगर हम देखेंगे हम लोग fourth largest energy consuming country है। अगर आप चाइना, यूएसए और यूरोपियन यूनियन को छोड़ दें, अगर आप यूरोपियन यूनियन को सिंगल कंट्री वाइज डिवाइड करेंगे तब हम थर्ड नंबर पर आ जाएंगे। इसी तरीके से अगर आप देखेंगे ये एस्टिमेशन किया जा रहा है कि जिस हिसाब से पूरी दुनिया की पॉपुलेशन बढ़ रही है तो समस्याएं भी, प्रॉब्लम भी चेंज हो रही है। जैसे सऊदी अरेबिया में भले ही 50 डिग्री सेल्सियस हो, ऑयल प्रोड्यूसिंग नेशन है, लेकिन वहाँ पर भी ऐसी ज़मीन जो बेकार पड़ी है, यूज़ नहीं हो रहा, वहाँ पर कोशिश की जा रही है कि green hydrogen, solar energy, wind energy, इनके थ्रू एनर्जी को प्रोड्यूस किया जाए। जैसे एक ग्रीन हाइड्रोजन मैन्युफैक्चरिंग यूनिट वहाँ पर लगाई जा रही है जो बिल्कुल बेल्जियम के साइज़ के जितना, जैसे बेल्जियम का जितना साइज़ है इसी तरह साइज़ में सऊदी अरेबिया एक वहाँ पर एक यूनिट जो है वो लगा रहा है ग्रीन हाइड्रोजन के कॉन्टेक्स्ट में। भारत में भी धीरे धीरे इसे लेकिन इम्प्रूवमेंट हो रहा है। अभी बहुत सारी चीज़ें करनी ज़रूरी है। जैसे अभी एक एग्जांपल दिया गया कि नॉर्थर्न रेलवे ने 89 किलोमीटर का एक स्ट्रेच है हरियाणा में सोनीपत से जींद के बीच में, इसमें इंश्योर किया गया कि कहीं ना कहीं ग्रीन हाइड्रोजन के थ्रू इंजन्स को यूज़ किया जाए, रिप्लेसमेंट किया जाए। अगर ये सारी चीज़ें पॉसिबल होती है, क्योंकि आने वाले समय में एक पॉपुलेशन बढ़ेगी, पॉपुलेशन बढ़ेगी तो जो पावर कंजप्शन उसकी डिमांड बढ़ेगी, और पावर कंजप्शन की डिमांड बढ़ेगी तो उसको कंप्लीट करने को लेकर अल्टरनेट और क्लीन एनर्जी सोर्सेज की रिक्वायरमेंट होगी। तो ग्रीन एनर्जी उसमें हमारे लिए एक एनवायरनमेंट फ्रेंडली और नेक्स्ट जनरेशन के लिए सेफ फ्यूल की तरह काम कर सकता है। इसके बाद यहाँ पर बात करेंगे NDA will admit women government, यानी रिसेंटली भारत सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्शन के बाद, ऑर्डर के बाद NDA के अंदर, नेशनल DEFENCE अकेडमीज़ के अंदर वुमेन के पार्टिसिपेशन को परमिशन दे दी है और ये हिस्टोरिकल डिसीजन है। इसके पीछे अगर आप देखेंगे, देखिए 2020 और 21 में सुप्रीम कोर्ट की कई हिस्टोरिकल जजमेंट आई थी। मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, सुप्रीम कोर्ट के जितने भी हिस्टोरिकल जजमेंट है पिछले दो सालों में, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, क्योंकि पिछले साल 2020 में पहला ही क्वेश्चन स्टार्ट किया था आधार से, राइट। तो सवाल पूछे जाने की पॉसिबिलिटी और ख़ासकर दो सालों के अंदर सुप्रीम कोर्ट की जितनी भी मेजर जजमेंट आई है उनको आप ध्यान रखेंगे। और यहाँ पर वुमेन को इंडक्शन करने को लेकर या परमानेंट कमीशन को लेकर बहुत सारी इम्पोर्टेंट डायरेक्शन आई है और इसमें 2020 में जो मेजर जजमेंट है उसी का रिजल्ट है कि सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि NDA के अंदर क्यों नहीं वुमेन को एंट्री दी जाती और यहाँ पर कंपलसेशन कर दिया गया कि एंट्री आपको देनी पड़ेगी। दूसरा, कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट ने पाया कि अगर पूरे देश में को एजुकेशन लागू हो सकती है तो मिलिट्री के अंदर क्यों नहीं। तो इसी तरीके को लेकर यहाँ पर बोल दिया गया है कि जो है वो लड़कियां भी ट्वेल्थ के बाद यानी बारहवीं के बाद NDA के अंदर डायरेक्ट एंट्री ले सकती है। और क्योंकि अभी एग्जामिनेशन जो है हुआ नहीं है, इसके बारे में अभी भी इसके बारे में डिस्कशन किया जा रहा है कि क्या नवंबर के अंदर जो एग्जामिनेशन होगा उसके अंदर भी भारत में महिलाएं या लड़कियां जो पार्टिसिपेट इसमें कर सकती हैं या नहीं। देखिए 2020 की बहुत इंपॉर्टेंट जजमेंट थी सुप्रीम कोर्ट की, इसमें एक शॉर्ट सर्विस कमीशन की बजाय परमानेंट कमीशन यानी एक लिमिटेड टाइम पीरियड के बाद रिटायरमेंट होना पड़ता है तो वो नहीं होगा। परमानेंट जब तक सर्विस करना चाहे मिलिट्री के अंदर वो कर सकती है। ये इंपॉर्टेंट डिसीजन जो हिस्टोरिकल डिसीजन था और किसी भी बेस पर डिस्क्रिमिनेशन नहीं होना चाहिए, जेंडर के बेस पर तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो ये हिस्टोरिकल जजमेंट थी सुप्रीम कोर्ट की फरवरी 2020 के अंदर। तो 2020 और 2021 दो साल की जो मेजर जजमेंट है इनको आप एक बार कवर करेंगे। इसके बाद इंडिया रशिया ने रिव्यू की है अफ़गानिस्तान सिचुएशन को लेकर और रशिया के जो स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव माने जा सकते हैं या रशिया के सिक्योरिटी काउंसिल जनरल, ये भारत की विजिट पर आए। ये इनकी फोटोग्राफ है और उनके just right hand side India के एनएसए यानी national security adviser Ajit Doval साहब इनके साथ खड़े हैं। तो इन्होंने डिस्कशन किया कई सारे इश्यूज़ पर। भारत ने कई सारे इशू रेज किए इनके सामने कि पाकिस्तान लिंक, पाकिस्तान के डायरेक्ट लिंक है तालिबान रिजीम के जैसे मोहम्मद, लश्कर तैयबा इस तरह के ग्रुप्स के साथ। और इंडिया और रशिया ने एक कंडक्ट करी है पहली detailed and extensive review meeting और ये सिचुएशन किसके ऊपर, अफ़गानिस्तान में जो सिचुएशन है उसके ऊपर फोकस रही। इसके अंदर जो रशिया की सिक्योरिटी काउंसिल सेक्रेटरी है जनरल, उन्होंने बात करी और भारत के नेशनल सिक्योरिटी सिक्योरिटी एडवाइज़र जो है इन्होंने डिस्कशन किया। कई सारे टॉपिक पर डिस्कशन किया गया। एक तो टेररिज्म का जो थ्रेट है ये डेफिनेटली एक बड़ा इशू है। इसके अलावा अफ़गानिस्तान के अंदर जो टेरर ग्रुप्स है, वेपन्स का फ्लो है, रेडिकलाइजेशन है, इंक्रीज ऑफ ओपियम प्रोडक्शन। देखिए अफीम की खेती एक बड़ा इशू है अफ़गानिस्तान के अंदर। अफ़गानिस्तान में माना जाता है कि बड़ी संख्या में अगर तालिबान सरकार बनती है, पूरी दुनिया उसको मान्यता नहीं देती है, तो यहाँ पर इलीगल जो है वो इस तरह की खेती जो होगी और उसका इम्पैक्ट पूरी दुनिया पर पड़ेगा, क्योंकि ड्रग ट्रैफिकिंग इस तरह की एक्टिविटी जो है वो और ज़्यादा तेज़ी से पूरी दुनिया में फैलाने की कोशिश की जाएगी। इनके अलावा इसमें कई सारे और टॉपिक्स पर भी डिस्कशन किए गए, जैसे अगर आप देखेंगे रशिया इंडिया के जॉइंट एफर्ट्स कैसे हो सकते हैं, पीसफुल सेटलमेंट प्रोसेस को लेकर हो, अफ़गानिस्तान मेन उसमें रहा है। बाकी अलग अलग टॉपिक्स पर भी डिस्कशन दोनों तरफ से किया गया, क्योंकि अफ़गानिस्तान में जो सरकार बनी है, बनाई है तालिबान ने, उसमें जो सरकार में जो लीडर या मंत्री इन्होंने बनाए उनमें से आधे से ज़्यादा तो ब्लैक लिस्टेड है, टेररिस्ट डेजिग्नेटेड है। तो उस कॉन्टेक्स्ट में क्या रशिया की स्ट्रेटजी हो सकती है, यूएसए की स्ट्रेटजी हो सकती है, या पूरी दुनिया उस पर कैसे रिएक्ट करती है, ये अपने आप में सवाल है। इनके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे भारत सरकार लगातार रशिया के साथ भी, इसके अलावा यूएस के भी एक जो चीफ है वो भारत में आएंगे और डिस्कशन करेंगे। इन सब के अलावा मैंने डिस्कस किया था कि आज एक इम्पोर्टेंट समिट होने वाली है और इस समिट, ब्रिक्स की समिट होगी। ब्रिक्स समिट को लीड करेंगे भारत के प्रधानमंत्री। इसमें रशिया के प्रेसिडेंट, चाइनीज़ प्रेसिडेंट, ब्राज़ील और साउथ अफ्रीका के हेड ऑफ द स्टेट ये भी पार्टिसिपेट करेंगे, क्योंकि पांच कंट्री ब्रिक्स का इनिशिएटिव का पार्ट है। तो ब्रिक्स ऑर्गेनाइजेशन जो है ये किस साल फॉर्म किया गया था और इसके अंदर ब्रिक्स के अंदर जो एस एक वर्ड यूज़ किया जा रहा है साउथ अफ्रीका, साउथ अफ्रीका कौन सी समिट के अंदर पार्टिसिपेट किया था वो आपको नीचे कमेंट करना है। और थर्ड क्वेश्चन, ब्रिक्स की 2021 में ये कौन से नंबर की समिट है ये आपको नीचे कमेंट करना है, क्योंकि ब्रिक्स एक ऐसा टॉपिक है अगर आप 2011 से 2020 तक के UPSC सिविल सर्विस प्रीलिम्स के पेपर देखेंगे इसमें कई बार, मैं ये कहूँगा 3 से 4 बार ब्रिक्स को लेकर सवाल इन्होंने पूछा है। पॉसिबिलिटीज है कि फिर से आपसे सवाल इसके बारे में पूछे। इसके बाद पेज नंबर 10 पे मेंशन किया गया है, पैनल सेट किया गया है draft bill on drugs, cosmetic and medical devices को लेकर, और एट मेंबर की, 8 मेंबर की कमेटी बनाई गई है जो नवंबर 30 तक एक तरीके से अपना सुझाव देगी किस चीज़ को लेकर, drugs, cosmetic and medical devices bill के ड्राफ्ट को लेकर, राइट। और इसको हेड करेंगे drugs control general of India के वीजी सोमा, सोमानी, और इसमें कई सारे टॉपिक्स को लेकर ये डिस्कशन करेंगे और उसके बाद ये कहीं ना कहीं डिसीजन लेंगे। इसमें जैसे आप देखेंगे ये एक तो अंडरटेक करेगी pre legislative consultation and examine the present act, जैसे, अ, कुछ एक्ट्स है, ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक बिल है। इसके अलावा ये, अ, सबमिट करेंगे ड्राफ्ट को कि न्यू ड्रग्स, कॉस्मेटिक और मेडिकल डिवाइस बिल्स को लेकर क्या रूल्स एंड रेगुलेशन होने चाहिए, उन सब चीज़ों को लेकर ये इसमें एक तरीके से सजेशन देगी गवर्नमेंट को। और उसके बाद आने वाले समय में शायद हो सकता है कि विंटर सेशन के अंदर भारत के अंदर एक नया आपको मेडिकल डिवाइसेस को लेकर या कॉस्मेटिक ड्रग्स और मेडिकल डिवाइसेस को लेकर एक नया बिल आपको देखने को मिले, और अगर पास होता तो वो एक्ट के अंदर भी चेंज हो सकता है। इसके बाद जस्ट नीचे इंडिया एंड ऑस्ट्रेलिया जो है होल्ड करेंगे two plus two meet. Two plus two meet जब भी वर्ड यूज़ होता है तो इसका मतलब क्या होता है, डिफेंस एंड फॉरेन मिनिस्टर, यानी दो मंत्री हमारी तरफ से, दो मंत्री ऑस्ट्रेलिया की तरफ से डिस्कशन करेंगे। इसमें कई सारे टॉपिक पर डिस्कस होगा, जिसमें मेन होगा बायलैटरल फ्री ट्रेड एग्रीमेंट। यहाँ पर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट में ज़रूरी नहीं कि सब कुछ चीज़ें फ्री हो, आपको टैक्सीज को बहुत मिनिमाइज रखा जाता है ताकि ट्रेड को और ज़्यादा स्मूथ किया जा सके दोनों तरफ से, राइट। तो इससे पहले आप देखेंगे यूएस के साथ जनरली हमने शुरू किया था टू प्लस टू, इसके बाद रशिया के साथ भी, और अब जो है वो इवन ऑस्ट्रेलिया के साथ भी हम लोग कंसल्टेशन करेंगे। तो ऑस्ट्रेलिया के जो डिफेंस और फॉरेन मिनिस्टर हैं वो भारत के अंदर आएंगे, विजिट करेंगे।
और इसके अलावा उन्होंने साउथ कोरिया, यूएस, इंडोनेशिया, इन सबसे भी डिस्कशन किया है। अगर आप इस पूरे डिस्कशन के अंदर देखेंगे, एक तो India Australia comprehensive strategic partnership को लेकर, दूसरा इंडो पैसिफिक एक वर्ड बार बार यूज़ होगा जिसमें यहाँ पर ये बोल रहे हैं कमिटमेंट है कि सिक्योर, स्टेबल एंड प्रॉस्पेरियस, यानी एक समृद्ध इंडो पैसिफिक रीजन हो, सिक्योर हो, स्टेबल हो। इनके अलावा बहुत सारे और भी टॉपिक है जैसे इकोनॉमिक इश्यूज़ है, cyber security, climate change. Cyber security और जब इम्पोर्टेंट हो जाता है जब पेगासस स्पाईवेयर जैसी चीज़ें न्यूज़ में आती है। क्लाइमेट चेंज और इम्पोर्टेंट हो जाता है जब ट्वेंटी सिक्स अभी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ की मीटिंग होने वाली यूनाइटेड नेशन फ्रेमवर्क की। इसके अलावा क्रिटिकल टेक्नोलॉजी, सप्लाई चेन, ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। क्रिटिकल टेक्नोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके बारे में पढ़ना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा सेमीकंडक्टर एक वर्ड यूज़ होता है, तो से इस तरह के टॉपिक जो आते हैं बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। इसके अलावा अफगानिस्तान को लेकर भी डील हो सकती है, और सॉरी अफगानिस्तान को लेकर भी डिस्कशन हो सकता है कि कैसे और ज़्यादा इंश्योर की जा सकती है स्मूथ वहाँ पर अगर कोई नागरिक फंसा हुआ उसको बाहर निकालने को लेकर। आप लोगों को एक और टॉपिक कमेंट करना है, और मैंने ये पहले ही पूछा था, सेमीकंडक्टर के अंदर कौन-कौन से एलिमेंट जो है वो इंक्लूड होते हैं, वो आपको नीचे कमेंट करने हैं, क्योंकि सेमीकंडक्टर बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहते हैं, क्योंकि भारत में शॉर्टेज हुई थी और अभी महिंद्रा एंड महिंद्रा ने बोला था कि भाई हम प्रोडक्शन कम करें क्योंकि सेमीकंडक्टर जो है कम हो रहे हैं। तो सेमीकंडक्टर के अंदर कौन-कौन से एलिमेंट्स जो है वो आते हैं, वो आप नीचे कमेंट करेंगे। इसके बाद पेज नंबर तेरह, पेज नंबर तेरह पे World Affairs के बारे में कुछ चीज़ें डिस्कस की गई है। World Affairs में मैंने पहले ही बताया कि पहली दो तीन न्यूज़ होगी वो तालिबान पे ही है, कुछ नई चीज़ होगी तो डेफिनेटली पढ़ते हैं। तो तालिबान ने सरकार बनाई, इंटरिम गवर्नमेंट बना दी, और इंटरिम गवर्नमेंट में ये जो इंसान आपको दिख रहे हैं ये इनके होंगे इंटरिम प्रधानमंत्री। ये नवाज शरीफ थे, इनके बेस्ट फ्रेंड, और ये 1999 की फ़ोटोग्राफ है। मोहम्मद हसन अखुंद ये नए तालिबान के प्रधानमंत्री है या अफ़गानिस्तान के प्रधानमंत्री आप बोल सकते हैं, राइट। तो इनमें बहुत सारे इन्होंने मिनिस्टर बनाए, और इन मिनिस्टर में एक विशेष बात क्या है, इन मिनिस्टर्स में एक विशेष बात ये है कि इनमें से आधे से ज़्यादा या तो यूनाइटेड नेशन की टेररिस्ट की ब्लैक लिस्ट के अंदर है या यूएस की ब्लैक लिस्ट के अंदर है। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में जब यूनाइटेड स्टेट से सवाल पूछा गया कि जो सरकार बनी है उसमें आधे से ज़्यादा तो इस तरह के लोग हैं, तो आप क्या करेंगे, क्या उनके ऊपर प्रतिबंध हटाएंगे? तो उन्होंने बोला कि ये डिपेंड करेगा बिहेवियर कैसा होता है। अगर जो एक तरीके से ह्यूमन राइट्स को या जो एक तरीके से रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट होनी चाहिए वो फॉलो करते हैं, तब उसमें कुछ रिलीफ दिया जा सकता है। अगर इस तरह की चीज़ें नहीं करते तो इनके ऊपर कोई भी प्रतिबंध जो है वो नहीं हटेगा। तो ये कुछ चीज़ें मेंशन करेगी यूनाइटेड स्टेट के द्वारा। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे राइट हैंड साइड, अगर नई सरकार बनती है, in new government Taliban offer old regime, इसका क्या बेसिकली मतलब है? जैसे कि मैंने अभी हमने डिस्कस भी किया था कि तालिबान सरकार ने, जैसे ही सरकार वहाँ बनती है, उन्होंने अनाउंस किया था कि एजुकेशन को कंटिन्यू करेंगे, बट को एजुकेशन के अंदर अगर होगी, मान लेते हैं कि लड़के और लड़कियों का स्कूल है, तो उसके अंदर यहाँ पर कर्टेन पर्दा लगा दिया जाएगा, यानी एक तरीके से डिवाइड कर दिया जाएगा दोनों को कि लड़के अलग जगह बैठेंगे, लड़कियाँ अलग बैठेंगी, और उस अगर या तो सेपरेट क्लासरूम होंगे, अगर सेपरेट नहीं होंगे तो यहाँ पर ऐसे कर्टेन के द्वारा ही कंटिन्यू किया जाएगा। इनके अलावा अगर कोशिश होगी कि लड़कियों को केवल लेडीज़ टीचर पढ़ाए, और अगर ऐसा पॉसिबल नहीं होगा तो सीनियर जो ओल्ड टीचर्स हैं वो पढ़ाएंगे। ये कुछ इन्होंने रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए। लेकिन एक थोड़ी सी मैं कह सकता हूँ रिलैक्स वाली है कि इसमें एजुकेशन को थोड़ा सा रिजम्पशन दिया गया, कुछ रिलैक्सेशन दिया गया एज़ कंपेयर टू 1996 2001, क्योंकि वहाँ पर एजुकेशन को बिल्कुल परमिशन नहीं दी गई थी, थोड़ा सा चेंज है। लेकिन इस नई सरकार में नया क्या है ये आप देखेंगे, मोस्टली जो मिनिस्टर हैं वो पुरानी सरकार में या तालिबान में सरकार क्या कहूँगा, खुद की सरकार इन्होंने बनाई बिना किसी इलेक्शन के। 1996-2001 के अंदर जो लीडर है, जो मिनिस्टर थे, लगभग लगभग वही फिर से आपको यहाँ पर मिनिस्टर देख, दिखेंगे, जिसमें सिराजुद्दीन हक्कानी है या अब्दुल गनी बरादर है या इसमें हसन अखुंद है। ये जो है फिर से आपको इसी कॉन्टेक्स्ट में देखने को मिलेंगे। खैर इनके बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल से पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर एक अलग तरीके से डिवीजन, ये बोल रहे हैं कि हम इंक्लूसिव सरकार बनाएंगे, सबको साथ लेकर चलेंगे, लेकिन इस इंक्लूसिव सरकार के अंदर कोई भी वुमेन इसमें शामिल नहीं है, कोई भी मंत्री नहीं होगी। दूसरा, शिया कम्युनिटी यानी शिया और सुन्नी के बीच में जो डिवीजन देखने को मिलता है फ्रैक्शंस के बीच में, यहाँ पर ये भी इसमें इंक्लूड नहीं किए गए हैं। तो बहुत सारा जो इंक्लूसिवनेस का कंसेप्ट क्या है ये इनके अकॉर्डिंग अलग हो सकता है। चाइना ने वेलकम किया तालिबान सरकार को भी, बहुत अच्छा किया आपने सरकार बना ली। इसके बाद यहाँ पर ईरान ये बोल रहा है कि रिज्यूम, ईरान के साथ जो है न्यूक्लियर बातचीत को रिज्यूम किया जाएगा। ईरान न्यूक्लियर टॉक और पी फाइव प्लस वन इस तरह के जो न्यूज़ रहती है, 2015 में जो न्यूक्लियर डील हुई थी permanent five plus Germany plus Iran के बीच में, तो उस डील को लेकर बाद में डोनाल्ड ट्रंप ने उससे एग्जिट कर लिया था। फिर से उसमें शामिल होगा नहीं होगा, क्योंकि दो इशू है इनके बीच में। ईरान चाहता है कि पहले प्रतिबंध हटाओ हमारे ऊपर से, लेकिन यूएस चाहता है कि भाई आपको जो लिमिटेशन सेट करी गई थी पहले वो फॉलो करिए, फिर प्रतिबंध इस पे से हटेंगे, राइट। तो आज के The Hindu Newspaper में इतना ही। थैंक यू ऑल, जय हिंद।